गरीब परिवार की कहानी किसी छोटे से गाव में एक गरीब परिवार रहता था इस परिवार में माता पिता और उनके दो बच्चे थे परिवार की आर्थिक स्थिती बेहत खराब थी पिता दिनरात मेहनत करके खेतों में काम करते थे और माघर का काम संभालती थी बच्चों के पास नहीं अच्छे कपड़े थे और नहीं पढ़ाई के लिए परियाप साधन फिर भी इस परिवार में एक चीज की कभी कमी नहीं थी माता पिता ने तै किया कि वे अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देंगे हर सुरज उगने से पहले ही पिता काम पर निकल जाते और माघ छोटे छोटे काम करके पैसे जुटाती बच्चों ने भी पढ़ाई में कोई कसर नहीं छोड़ी गाम के स्कूल में वे टॉपर बन गए बच्चों की महनत और लगन देखकर स्कूल के अध्यापकों ने भी उनकी मदद की एक दिन गाम में एक बड़ा अधिकारी आया जिसने बच्चों की प्रतिभा को पहचाना और उन्हें शहर के एक अच्छे स्कूल में पढ़ने का अवसर दिया बच्चे शहर गए वहाँ भी उन्होंने अपने गाव और परिवार का नाम रौशन किया वे लगातार अपनी पढ़ाई में उतक्रिष्टता प्राप्त करते गए और स्कॉलर्शिप के जरिये अपनी शिक्षा पूरी की बड़ा बेटा इंजिनियर बन गया और छोटी बेटी डॉक्टर दोनों ने अपने परिवार को गरीबी से निकाल कर एक सम्मान जनक जीवन जीने की दिशा में कदम बढ़ाया उन्होंने अपने माता-पिता की मेहनत और त्याग को कभी नहीं भूला और उन्हें हर संभव सुक्सु विधा प्रदान की इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि परिस्थितिया चाहे कितनी भी कठिन क्यों नहों महनत लगन और द्रिट संकल्प से हम अपने सपनों को साकार कर सकते हैं यह परिवार आज भी अपने गाव के लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बना हुआ है तो यह कहानी आपको कैसी लगी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद